Welcome back guys to my new video. तो guys finally Realme Narzo 60X 5G के लिए realme UI 5.0 Android 14 की जो EarlyAccess की एप्लीकेशन है वो ओपन हो चुकी है। तो अगर आप भी इसको इंस्टॉल करके एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो फटाफट से इसके लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि इसकी जो सीट्स हैं वो काफ़ी लिमिटेड होती हैं। तो आज के इस video में मैं आपको इस अपडेट के बारे में कंप्लीट डिटेल दूंगा कि क्या इसके लिए रिक्वायर्ड वर्जन होना चाहिए, क्या नए अपडेट का वर्जन होगा, साइज़ होगा, क्या कुछ आपको यहाँ पर प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या प्रोसेस है, सभी कुछ आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो गाइज़ वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए guys without wasting any more time let's get started. तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर जो इसकी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है रियलमी कम्युनिटी के ऊपर वो दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Realme UI 5.0 based on Android 14 early access application open for Realme Narzo 60 5G। ये हो गई दोस्तों यहाँ पर इसकी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन। अब अगर हम बात करें कि इस अपडेट को करने के लिए आपके फ़ोन में रिक्वायर्ड वर्जन क्या होना चाहिए तो वो मैं आपको यहाँ पर अब बता देता हूँ। तो आपके फ़ोन में रिक्वायर्ड वर्जन जो है 13.2.0.500 SP03EX01, ये वर्जन अगर आपके डिवाइस में इंस्टॉल्ड है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके फ़ोन में ये वर्जन इंस्टॉल नहीं है तो पहले आपको अपने डिवाइस को इस वर्जन पर अपडेट करना होगा।
तो दोस्तों ये तो हो गई इसके रिक्वायर्ड वर्जन की बात। अब हम बात कर लेते हैं कि जो इसका नया अपडेट है उसका वर्जन और साइज़ क्या देखने के लिए मिलेगा। तो वर्जन की अगर बात करें तो 14.0.0.50 SP01EX01 ये जो है यहाँ पर इसका नया वर्जन होने वाला है। बात करें अगर साइज़ की तो 5 से 6 जीबी के बीच जो है इसका आपको साइज़ देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर पूरा यूआई चेंज होता है तो साइज़ आपको काफ़ी बड़ा देखने के लिए मिलेगा। तो ये हो गए दोस्तों यहाँ पर इसके न्यू वर्जन और साइज़ की बात। अब हम देख लेते हैं कि कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो गाइज EarlyAccess के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। वहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट वाले पेज पर जाना है। आपको राइट साइड कॉर्नर में जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर आपको बीटा प्रोग्राम लिखा हुआ दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने जो पेज ओपन होगा वहाँ पर आपको EarlyAccess लिखा हुआ दिखाई देगा, आपको उस EarlyAccess पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एक एप्लीकेशन नोटिस ओपन हो जाएगा, जिसमें कि थोड़ी देर बाद आपको नीचे अप्लाई now का बटन जो है वो इनेबल देखने के लिए मिल जाएगा। आपको उस अप्लाई now पर क्लिक करना है। अब आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डालना है और नीचे जो यहाँ पर कंसेंट है टर्म्स एंड कंडीशंस का वो आपको चेक करना है और सिंपली सबमिट बटन पर सबमिट कर देना है। अब आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रियलमी के पास अंडर रिव्यू रहेगी और जब रियलमी इसको अप्रूव कर देगा तो फिर आपको आपके डिवाइस में इसका जो अपडेट है वो देखने के लिए मिल जाएगा। ये हो गए दोस्तों यहाँ पर इसकी प्रोसेस। अब हम देख लेते हैं कि किन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना चाहिए अगर आप इस अपडेट को करना चाहते हैं तो।
तो दोस्तों अब अगर बात करें कि अगर आप इस अपडेट को करना चाहते हैं तो आपको किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए, तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि आपका फ़ोन जो है वो रूट नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपको अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप बना लेना चाहिए ताकि आपको कोई भी डेटा लॉस ना हो। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि आपको जितनी भी एप्लीकेशन है उनको प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना चाहिए लेटेस्ट वर्जन पर, खासकर कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को, क्योंकि अभी हो सकता है कि बहुत सारी जो एप्लीकेशन है वो Android 14 के साथ कंफर्टेबल ना हो, इसलिए आपको इसको लेटेस्ट वर्जन पर अपडेट कर लेना चाहिए। इसके बाद जो पॉइंट है वो नेक्स्ट पॉइंट सबसे इम्पॉर्टेंट है कि ये एक EarlyAccess का अपडेट है, यानी कि ये एक बीटा अपडेट है। तो हो सकता है आपके फ़ोन में यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिले, आपका फ़ोन जो है वो नॉर्मल वर्क ना करे, जैसे कि battery draining issue, app crash हो जाना या फिर और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिल सकते हैं। बहुत सारे बग्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। तो अगर आप इन सबको हैंडल कर सकते हैं तो ही आपको इस अपडेट को करना चाहिए, नहीं तो फिर आपको इसके स्टेबल अपडेट के आने तक का वेट करना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है वो ये है कि आपके फ़ोन में कम से कम फिफ्टीन जी बी का जो स्टोरेज है वो अवेलेबल होना चाहिए, नहीं तो ये अपडेट जो है वो फेल हो सकता है। साथ ही आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो भी सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट से अबव चार्ज होनी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं दोस्तों जिसका कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये दोस्तों यहाँ पर इस अपडेट से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही था, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।